दोस्तो एक फोटो जिसे अभी आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हो एक ब्लैक एन वाइट फोटो है इस फोटो के उपर कुछ कलर्फुल लाइन से ड्रॉक कर दिया गया है जिसके चलते आपका दिमाग इस फोटो को कलर्फुल समझ रहा है दोस्तो लैला और मजनु का जनम 11 शताबदी में हुआ था जब भारत और पाकिस्तान एक ही थे दोनों की प्रेम कहानी इतनी मशूर है कि इस दौर में हर कोई अपने आपको लैला मजनु समझने लगता है अब ही आप अपने स्क्रीन पर जिस फोटो को देख रहे हो लैला और मजनु का ए असली फोटो है जिसे फ्रैंस के म्यूजियम में रखा गया है अगर आप वहाँ पर खाना खाने जाओगे और ए फोटो इस बात को दिखाता है कि पैरेंस इस बात से बहुत खुश है लेकिन बच्चे नहीं दोस्तो जैसे अर्थ पर अर्थ कुईक आता है वैसे ही मून पर मून कुईक आता है और मून का सरफेस इतना सूखा है कि अगर मून पर मून कुईक आए तब उज्यादा लंबे समय तक रहता है दोस्तो इस बिल्ली का नाम डेस्टी है जो 1935 में यूएस के टैकसेस में पैदा हुआ था और इस बिल्ली ने 420 बच्चे पैदा किये थे अपने पूरे लाइफ टाइम में जो अपने आप में ही एक वोल्ट रेकॉर्ड है दोस्तो इस आंटी जिसे मिली जिसे दुनिया का सबसे अलोउन लेडी के नाम से जाना जाता है इनका नाम अगाफिया लिकोगा है जो अभी 77 एर्स की है जो रेशिया के सिंस माउंटेन में रहती है और इनके 160 किलोमेटर के अंदर कोई इंसान नहीं रहता दोस्तो सबसे लंबा ना सोने का जो रेकॉर्ड है वो 11 दिन और 25 मिनिट का है जिसे अमेरिका के 17 साल के लड़के रंटी गाडनर ने 1963 में किया था दोस्तो पाकिस्तान के अथोरिटी ने एक बंदर को इसलिए गिरफतर कर लिया था क्योंकि ओ पाकिस्तान का बॉर्डर क्रॉस करके इंडिया के बॉर्डर में आ गया था और जब ओ पाकिस्तान बापस आया तब उसे पाकिस्तान के वोईल ओफिशियल्स ने गिरफतर करके उसे एक जू मेर रख दिया और उस बंदर को बॉबी का नाम दिया दोस्तो जापान का कामी श्री ता कि स्टेशन को कुछ रिजन के चलते हुआ कि गोर्मेंट ने बंद करने का ओडर दिया रिजन एक भी था कि उस स्टेशन में कोई जाधा पैसेंजर आते जाते नहीं थे इसलिए उस स्टेशन को खोल कर रखने का कोई मतलब नहीं था लेकिन जब गोर्मेंट को ए पज़ता चला कि उस स्टेशन के एक ट्रेन से एक बच्ची अपना स्कूल आती जाती थी तब को गोर्मेंट ने वेट किया जब तक ओ लड़की ग्रैजुएट नहीं हो गया नमबर वन दोस्तो बटर म्यूजिक वीडियो बीटी इसका यूटीब का सबसे फास्टेस्ट वीडियो था 10 मिलियन व्यूज का शरीब 13 मिनिट में 10 मिलियन व्यूज आ गया था उस म्यूजिक वीडियो में